अब एक ऐसी खबर की चर्चा जिस पर सब टकटकी लगाए हैं कि भाई मुख्यमंत्री के अपर मुख्य सचिव का मामला है, SP Goel का मामला है। अब जो ब्यूरोक्रेसी के अफसर हैं वो तो लगाए ही हैं, जो लोग मीडिया में हैं, जो लोग व्यापार में हैं, जो लोग सरकार के काम काज में रुचि रखते हैं, उन सबकी निगाह है कि अरे गोयल जाएंगे कि यहीं रहेंगे। सबकी पोस्टिंग आ रही है, गोयल साहब की पोस्टिंग आई नहीं। तो आज मुख्यमंत्री के जो एसीएस हैं, अपर मुख्य सचिव SP Goel को लेकर ये कहानी है कि दिल्ली में उनकी तैनाती को लेकर कई सारे पदों पर चर्चा चली, कयास चला। उनके साथ देवेश चतुर्वेदी को भी एनओसी मिली थी, वो दिल्ली चले गए, वो केंद्रीय कृषि सचिव बना दिए गए, उनकी जगह पर तैनातियां भी हो गई, लेकिन SP Goel के लिए अभी तक कोई पोस्टिंग नहीं आई। चर्चा इस बात की थी कि वो केंद्रीय गृह सचिव बनाए जा सकते हैं, लेकिन वहां पर गोविंद मोहन की तैनाती हो गई, जो अब देश के नए गृह सचिव हो गए हैं। गोविंद मोहन भी उन्नीस सौ नवासी बैच के ही अफसर हैं, उन्होंने भल्ला की जगह ली है। गोविंद मोहन से पहले SP Goel का नाम था कि वो नए होम सेक्रेटरी बन सकते हैं, लेकिन वहां वो नहीं हो पाया। अब ये बात आई थी कि SP Goel डीओपीटी के सेक्रेटरी बन सकते हैं, लेकिन वहां भी जोशी जी की तैनाती हो गई। हरियाणा कैडर के वो अफसर हैं, वो भी उन्नीस सौ नवासी बैच के हैं। जब उनको एनओसी मिली और देवेश चतुर्वेदी को एक साथ, तब यह कहा गया कि अब बीस जुलाई तक देवेश चतुर्वेदी और SP Goel दोनों दिल्ली चले जाएंगे। अब यहाँ मुख्यमंत्री कार्यालय में नई अफ-, नए अफसर ढूंढने पड़ेंगे, उनकी तैनाती होगी। फिर बीस जुलाई बीत गई, कुछ नहीं हुआ। फिर उसके बाद जुलाई के बाद अगस्त शुरू हो गया। फिर कहा गया कि पंद्रह अगस्त तक अब गोयल साहब दिल्ली चले जाएंगे। फिर गोयल साहब पंद्रह अगस्त तो मन गया। इसी बीच देवेश चतुर्वेदी की पोस्टिंग आ गई, वो चले गए। अब यह कहा गया कि नहीं, बस बहुत जल्दी अब गोयल जाने वाले हैं। SP Goel एनओसी लिए बैठे हैं, लेकिन केंद्र में जहां उनको जाना था वहां पर सब पद भरा जा रहा है, तो फिर वो जाएंगे कहाँ? भाई गुमनाम कोई पद हो, भाई कैबिनेट सेक्रेटरी नया बन गया, गृह सचिव नया बन गया, डीओपीटी में नया सचिव आ गए जोशी जी। अब यूपी के इतने बड़े अफसर के लिए वहां बचा क्या? तो अब चर्चा ये भी आ गई है कि अब शायद SP Goel दिल्ली नहीं जाएंगे। SP Goel के लेकर जो कयासबाज थे, जो चर्चा कर रहे थे, वो हार मान गए कि अब लग रहा है कि कुछ नहीं होगा, ऐसे चलेगा। और ये भी कहा जाए कि वो इस बात का इंतज़ार करेंगे कि जब वो सीनियरिटी में सबसे ऊपर आएंगे तो हो सकता है वो उत्तर प्रदेश के नए मुख्य सचिव बने। तो यूपी जैसे राज्य का मुख्य सचिव बनना भी बहुत गौरव की बात होता है, इसके लिए भी उनका नाम कई बार चला है। मैं आपको बताऊं कि जो उत्तर प्रदेश से नए गृह सचिव बने हैं गोविंद मोहन, वैसे उनका कैडर तो सिक्किम है, लेकिन वो अपने उत्तर प्रदेश के ही रहने वाले हैं, लखनऊ के ही गोविंद मोहन रहने वाले हैं। और यहीं हजरतगंज में जो कैथेड्रल स्कूल है, यहीं वो पढ़े हुए हैं लखनऊ में इंटर तक। फिर वो बनारस में भी गए थे, वहाँ पर भी उन्होंने पढ़ाई की है, इंजीनियरिंग की है। गोविंद मोहन के पक्ष में एक चीज़ और गई, वो पहले जो है गृह मंत्रालय में ज्वाइंट सेक्रेटरी और एडिशनल सेक्रेटरी के पद पर रह चुके थे, शायद इसी वजह से उन्हें इसका फायदा मिला। लेकिन SP Goel को दिल्ली में तैनाती न मिलने पर कई सारे अलग-अलग फैक्टर, अलग-अलग कारण बताए जा रहे हैं। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि वो शायद खुद नहीं जाना चाहते, क्योंकि यहाँ पर इतने बड़े प्रदेश में वो मुख्यमंत्री के बेहद भरोसेमंद हैं। कुछ लोग इस ये बात कह रहे थे कि जब उन्हें गृह सचिव का पद मिलेगा तभी जाएंगे, लेकिन अब वो व्यवस्था समाप्त हो गई। तो अब ये बात लगभग लगभग साफ है कि SP Goel UP में ही रहेंगे और अपनी बारी का इंतजार करेंगे। उनके मुकाबले में अभी इस समय सिर्फ 1988 बैच है, जिसमें एक अफसर हैं मनोज कुमार सिंह, वो चीफ सेक्रेटरी हैं। उनकी नौकरी अगले साल 2025 के जुलाई तक है और गोयल की नौकरी जनवरी 2027 तक है, यानी कि डेढ़ साल से ज़्यादा उनके पास समय बचेगा जब मनोज कुमार सिंह रिटायर होंगे। तो ऐसे में SP Goel के सामने एक बड़ा भविष्य दिख रहा है, एक बड़ा पद है। वो यहाँ चाहेंगे रहेंगे तो उसको हासिल कर सकते हैं, और अगर वो दिल्ली जाएंगे तो दिल्ली में लोग बोले कि वो कैबिनेट सेक्रेटरी तक जा सकते हैं और वहाँ पर फिर मोदी जी कई बार सेवा विस्तार भी देते हैं, तो उनकी कैरियर बड़ा उनका लंबा हो जाएगा। अब वहाँ तक तो अभी पहुँचने की नौबतें नहीं आ रही है, और यहाँ वाले इस इंतज़ार में हैं कि जाएं तो हमारा कुछ मामला बने, जो बहुत दिनों से पीड़ित है, परेशान है। दोनों बातें हैं। उनके जो पसंदीदा लोग हैं वो चाहते हैं कि गोयल साहब ना जाएं, उनको एक संरक्षक मिला हुआ है, एक उनके ऊपर छाया मिली हुई है। कभी नरम गरम बात होती है तो उनसे अपनी बात कह भी लेते हैं। और कुछ जो किनारे पड़े हैं बरसों बरस से, वो चाह रहे हैं कि जल्दी ये हिले, जल्दी यहाँ से डोले जाएं तो हमारे लिए कोई नया रास्ता बने, हम भी मुख्य धारा में आए। तो एक आदमी को लेकर कितनी सारी निगाहें हैं, कितने सारे कयास हैं।
ये आपने सब जाना होगा। हालांकि शत प्रतिशत ये कहना कि गोयल साहब दिल्ली नहीं जाएंगे, थोड़ा अभी जल्दबाजी होगी। अभी ये महीना अगस्त का और रुक जाना चाहिए, उसके बाद ये कहा जाएगा कि अब गोयल साहब लखनऊ ही रहेंगे, यूपी ही रहेंगे, वो दिल्ली जाने वाले नहीं हैं, लेकिन इकतीस अगस्त के बाद।